नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आजकल की एक सबसे बड़ी आम समस्या है, वो है क्या दोस्तों? पथरी। आजकल जिस किसी के सुनो क्या प्रॉब्लम हो गई है, पथरी बन गई है। क्या प्रॉब्लम हो गई, किडनी किडनी में पथरी बन गई, पित्ताशय में पथरी बन गई है। तो दोस्तों ये एक आम समस्या है। अब ये आम समस्या कैसे हो गई है? खराब लाइफ स्टाइल और ख़राब खान पियन ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और यही सब चीज़ें आपकी किडनी में stone बना देता है। लेकिन दोस्तों ये जो stone है, जो पथरी है, ये यूरिन के रास्ते से निकल जाता है टूट टूट करके। शरीर में जब कैल्शियम और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो stone बन जाते हैं। अगर इसके लक्षण अगर आप समय पर पकड़ लेना तो आप इसका इलाज घर पे ही कर सकते हैं। यूरिन कर, इसके लक्षण क्या होते हैं दोस्तों? यूरिन करते समय दर्द होना, यूरिन यूरिन से अधिक दुर्गंध आना, किडनी और पेट में सूजन, अधिक बुखार रहना, उल्टी यानी कि उल्टी जी में चलाता है, नॉर्मल से अधिक आप बार बार टॉयलेट जाते हैं, यूरिन में ब्लड आना। तो दोस्तों कहने का मतलब है अगर आपको ऐसे कुछ लक्षण समझ में आए तो आप तुरंत इन दानों को ले लीजिए और इन दानों से आप अपनी पथरी का इलाज कर लीजिए। दोस्तों ये दाने इतने कमाल के हैं कि आपकी किडनी की पथरी, आपके शरीर में कहीं पर भी पथरी बन गई है तो आपकी पथरी को ये पिघला करके यानी तोड़ तोड़ के निकाल देगा। तो ये मैंने काले दाने कौन से लिए हैं तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा परहेज बताऊंगी, तो इसलिए वीडियो पूरा देखना। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को subscribe कर लेना। Subscribe करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज आप उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो मैं नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको यानी कि उसकी सूचना आपको मिल जाएगी मात्र एक सेकंड में। तो चलिए अब चलते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ ये दाने कौन से हैं, काले काले दाने दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद दाने हैं। तो सबसे पहले इन दानों को निकालने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे लेना है पपीता, इसको पपाया भी बोलते हैं दोस्तों। और ये पपीता आपको हर समय आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगा, कभी भी आप ले लें जा करके। तो चलिए अब इसको हम करेंगे क्या, इस पपीते को करेंगे कट। दोस्तों पपीता आप सभी लोग जानते हैं कि सेहत के लिए अच्छा होता है, डॉक्टर लोग भी इसको बोलते हैं खाने के लिए पपीते को। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम काट लेंगे पपीते को, यानी कट कर लेंगे। और कट करने के बाद में आप देख सकते हैं इनके जो बीज हैं अंदर, ये देखिए, ये जो बीज आपको दिख रहे हैं ना, ये बीज इतने कमाल के हैं कि आपकी पथरी को तोड़ तोड़ के निकालेंगे, तोड़ तोड़ के। तो इन बीजों का नुस्खा हमें किस तरीके से तैयार करना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हमें ये बीज निकाल लेने हैं, ये देखिए इस तरीके से।
दोस्तों आप इसको ट्राई करना और थोड़ा मैं परहेज बताऊंगी। मैंने इस तरीके से दोनों के बीज निकाल लिए हैं, ये देखिए दोस्तों, ये कई नुस्खों में काम आते हैं बीज और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बीजों को निकाल लिया है पपीते से। और अब चलते हैं अगले प्रोसेस पर। और आप वीडियो पूरा देखना, वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इतने सारे बीज निकाल लिए हैं। और आपको जो मैं नुस्खा बता रही हूँ, ये नुस्खा आपको ताज़ा ताज़ा तैयार करना है और ताज़ा ताज़ा ही लेना है। तो चलिए अब मैं आपको इसका परहेज और बताऊंगी, क्या क्या खाना है, क्या क्या नहीं खाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इन बीजों का हमें कितना लेना है एक नुस्खे के लिए, यानी कि एक खुराक के लिए हम इन बीजों को कितना लेंगे, दो चम्मच। दो चम्मच इन बीजों को हम डाल देंगे इसमें। और इसका हमें बनाना है पेस्ट, यानी कि इसको पीस लेना है। आप चाहें तो मिक्सी से पीस लें, आप चाहें तो इस तरीके से खल्लड़ से पीस लें, जिस तरीके से पीसना हो आप पीस लीजिए, इसका पेस्ट बना लीजिए। तो चलिए मैं इसको इसी से पेस्ट बना लेती हूँ। ये देखिए, आपके पास मिक्सी है तो मिक्सी से इसका पेस्ट बना लीजिए, और सिलबट्टा है तो सिलबट्टे में इसका पेस्ट बना लीजिए। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको पीसना है। दोस्तों इस नुस्खों के आप जब यूज करेंगे ना तो आपकी पथरी जल्द से जल्द मतलब टूट कर निकल जाएगी। अभी हमें इसमें एक चीज़ और मिलानी है। तो सबसे पहले हम क्या लेंगे, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए एक गिलास हम लेंगे पानी। ये देखिए मैंने पानी ले लिया है एक गिलास, और एक गिलास पानी लेने के बाद में हम इस पेस्ट को इसी पानी में डाल देंगे। मैंने आपको बताया था कि दो चम्मच हमें लेने हैं इसके बीज, यानी कि पपीते के जो अंदर दाने निकलते, बीज निकलते हैं, इन बीजों को हमें लेना है दो चम्मच, और इस इसको पेस्ट बनाना, पेस्ट बना करके इसको इसी में डाल देना। तो पानी में मैंने पेस्ट डाल दिया है, इसको मिक्स कर दिया है। अब अति इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है दोस्तों, ये है लेमन, यानी कि नींबू। आपको एक नींबू लेना है और उस नींबू को आप काट लें, उसका आधा नींबू आप यूज करें। आधे नींबू का जो रस है हम इस नुस्खे में डाल देंगे और इस नींबू के जो बीज हैं इनको हम हटा देंगे। आप इस तरीके से नींबू का जूस इसमें डाल दीजिए। ये देखिए अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, यानी कि दो मतलब दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और जब आप इसको पिएंगे तो ये आपको फ़ायदा करे, आपकी किडनी के stone को ये तोड़े। नींबू नींबू का काम क्या है? नींबू का काम दोस्तों ये है कि आपकी जो किडनी की stone है ना, किडनी के या शरीर में कहीं पर भी पथरी है, पथरी को ये तोड़ता है नींबू, तोड़ तोड़ करके तोड़ तोड़ के उसको महीन कर देता है, बारीक कर देता है, फिर वो आपके पेशाब से निकल जाएगा, यानी कि टॉयलेट से निकल जाएगा। तो आप इस तरीके से नुस्खे को तैयार करिए। और अब मैं आपको बता दूं, अगर आपकी जो पथरी है वो पाँच एम एम की है तो आप इसको सुबह पीजिए, एक टाइम, तो आप देखना आपकी पथरी निकल जाएगी। और अगर आपकी पथरी उससे भी बड़ी है तो दोस्तों आप इसको सुबह शाम दोनों टाइम इस नुस्खे को लीजिएगा। दोनों टाइम जब आप इस नुस्खे को पिएंगे ना, सुबह और शाम दोनों टाइम, सुबह खाली पेट, शाम को आप क्या करेंगे, खाना खाने से पहले इस नुस्खे को ले लेंगे, इसको पी लीजिएगा। और आप देखना लगातार आप पिएंगे तो आप देखना आपकी जो पथरी है वो टूट टूट करके निकल जाएंगी। आप इसको पीजिएगा, बिल्कुल मत घबराएं, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, आप बिल्कुल परेशान ना हो। तो इस तरीके से आप इस नुस्खे को ट्राई करिए। और हाँ, आप क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, मतलब कि कहने का पाँच से छः लीटर आप पानी पीजिएगा, आप देखना आपकी पथरी गायब हो जाएगी, चूर चूर होकर के गायब हो जाएगी, निकल जाएगी। आपको ऐसा महसूस होगा कि कभी पथरी थी ही नहीं। तो दोस्तों इस नुस्खे को ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको फ़ायदा मिला है नहीं मिला है। दोस्तों मैं नुस्खे वही लेकर के आती हूँ जो फ़ायदा करें, बेफालतू की वीडियो मैं नहीं डालती हूँ किसी भी कीमत पर। तो चलिए आप इसको ट्राई करिए, सुबह शाम दोनों टाइम पीजिए। और अब मैं आपको एक बात बता दूं, आपको परहेज क्या करना है, आपको थोड़ी सी तली भुनी चीज़ों को नहीं खाना है, बाहरी चीज़ों को परहेज करना है। बाहरी चीज़ें मतलब फास्ट फूड बिल्कुल नहीं खाना है, मैं आपको बता दूं, जब तक कि पथरी आपकी ख़त्म ना हो जाए। तो इस तरीके से बाहरी चीज़ों को अवॉइड करें, आप घर में ही बनाइए, घर में ही खाइए, घर का खाना खाइए, कहने का मतलब है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ साथ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।